जिन्दगी का एक उसूल हमेशा याद रखना दोस्ती सबसे करना पर भरोसा सिर्फ खुद पर करना अपने रास्ते हमेशा खुद चुनना क्योंकि तुमसे बैतर तुम्हे कोई और नहीं जानता और कभी किसी से मदद की उमीद मत करना क्योंकि उमीद हमेशा दुख देती है और जब मन्जिल तुम्हारी है तो उसके लिए मेहनत सिर्फ और सिर्फ तुमको करनी पड़ेगी दोस्तों ये दुनिया हमेशा उखते हुए सूरज को सलाम करती है तुम्हारी मेहनत और तुम्हारी संगर्श को हमेशा नजर अन्दास करती है इसलिए अगर कोई तुम्हें नजर अन्दास करे तो यह बत याद रखना कि दुनिया हर उस चीज़ को नजर अन्दास कर देती है जो उसकी हैसियत से बाहर होती है किसी ने क्या खूब कहा है जीने का बस यही अंदाज रखो जो तुमें ना समझे उसे नजर अंदाज करो क्योंकि आपके पास समय बहुत ही सीमित है इसे फालतू के लोगों पर बरबाद मत करो आज से और अभी से अपने सपनों के लिए जीना शुरू करो यह बात हमेशा याद रखना खूद एता है जो वक्त को वो जिन्दगी पर पश्ताता है क्योंकि गोज़रा हुआ वक्त कभी लॉट कर नहीं आता है इस दुनिया की परवा करना बंद कर दो क्योंकि जिनके पास कुछ नहीं होता दुनिया उन पर हस्ती है और जिनके पास सब कुछ होता है ये दुनिया उनसे जलती है ये जिन्दगी का कड़वा सच है ना लोगों को काइदे पसंद है ना लोगों को वाइदे पसंद है लोगों को सिर्फ अपने फाइदे पसंद है इसलिए जरूरत से ज़्यादा वक्त और इज़त लोगों को अगर आप देंगे तो वो आपको गेरा हुआ समझेंगे कभी किसी की बातों में आकर हिम्मत मत हारना क्योंकि जहां हिम्मत समाथ होती है हार की शुरुआत वही से होती है मैदान में हारा व्यक्ती तो एक बार जीट सकता है लेकिन मन से हारा व्यक्ती कभी नहीं जीट सकता आपका आत्म विश्वास ही आपकी सबसे बड़ी दौलत है जिन्दिगी में अगर बुरे वक्त से गोजर रहे हो तो हमेशा यह बात खुद को याद दिलाते रहना कि वक्त ने फसाया है लेकिन परेशान नहीं हूँ हालातों से हार जाओं मैं वो इंसान नहीं हूँ जिन्दिगी की तपिश चाहे जितनी तेज हो कभी हाताश मत होना क्योंकि धूप चाहे जितनी भी तेज हो वो समंदर को सुखा नहीं सकती और अपने उपर कभी घमंड भी मत करना क्योंकि अगर तूफान ज्यादा हो तो कश्तियां डूब जाती है और एहंकार अगर हो तो बड़ी बड़ी हस्तियां डूब जाती है दोस्तों जिस तरह लोहे का जंग ही उसे खत्म कर देता है ठीक उसी तरह किसी भी इंसान का घमंड और एहंकार उसे नश्ट कर देता है दोस्तों वीडियो के अंत में बस इतना ही कहना चाहूंगा मायूस मत होना जिंदगी से किसी भी वक्त तेरा नाम बन सकता है अगर दिल में हो आग और होसले हो बुलंद तो अखबार बेचने वाला भी कलाम बन सकता है इस दुनिया में कुछ भी असंभव नहीं है यसी कोई मंजल नहीं है जिस तक जाने का कोई रास्ता ना हो अगर आपने एक बार ठान लिया कि आपको जीतना है तो आपको कोई रोक नहीं सकता चाहे वो ओलंपिक की दोड़ हो या जिन्दगी की दोड़ जिन्दगी में अगर हारने से डर लगता है तो कभी जीतने की उमीद भी मत करना तो कि जीत हासल करने के लिए मेहनत लगन के साथ जुनून और सिर्फिरा होना भी बहुत जरूरी है अगर तुम्हें अपने लक्ष से प्यार है उसकी लिए पागलपन है तो तुम कुछ भी कर गोजर जाओगे इस दुनिया में लोगों की यही दिक्कत है वो अपने लक्ष के बारे में बड़ी बड़ी बातें करते हैं लेकिन काम कुछ नहीं करते लोग सपने तो बहुत बड़े बड़े देख लेते हैं लेकिन अपनी सोच नहीं बदल पाते और जो लोग अपनी सोच नहीं बदल सकते वो जिन्दगी में कुछ नहीं बदल सकते जिन्दगी में बुरा वक्त किसका नहीं आता लेकिन समझदार इंसान रास्ता बनाता है और कमजोर इंसान बहाना बनाता है अच्छा खाना तो हर कोई चाहता है लेकिन खेती कोई नहीं करना चाहता ठीक उसी तरह अच्छी जिन्दगी तो सब को चाहिए लेकिन उसके लिए मेहनत कोई नहीं करना चाहता क्या आप भी उनी लोगों में से एक हैं? अगर नहीं तो आज अभी से लोगों की परवा किये बिना अपने काम में जुट जाएए और सकारत्मक सोच के साथ अपने लक्ष की तरफ बरते चलिए मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारत्मक उर्जा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशार